वालेकुम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप लोगों को एक बहुत ही ज़बरदस्त न्यूज़ देनी है HEC के डिसीजन के हवाले से। जैसे कि कहा गया था ना कि आप लोग अप्लाई नहीं कर सकते, प्राइवेट एडमिशन्स आप लोग नहीं भेज सकते, लेकिन अब HEC का ही डिसीजन है। HEC ने अपने डिसीजन में थोड़ी सी चेंजिंग की। अब स्टूडेंट्स कह रहे हैं कि ये है क्या असल में, तो मैं आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में इसका pdf भी प्रोवाइड कर दूंगी, आप pdf डाउनलोड कर सकते हैं। उसका password भी मैं आपको अभी बता देती हूँ और कि आप लोगों ने उसको किस password से, मतलब password इंटर करके कैसे उसको डाउनलोड करना है। असल में जो ये डिसीजन लिया है HEC ने, जितने भी प्राइवेट स्टूडेंट्स थे उनको बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्टी हो रही थी कि अभी तो हमें मतलब हम पढ़ सकते थे, जैसे कि अभी आप लोग तो काफ़ी सारे बच्चे ऐसे हैं जो यूनिवर्सिटीज़ जा सकते हैं, लेकिन कुछ ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो कि दूर दराज के इलाकों में रहते हैं और लड़कियां हैं स्पेशली, और उनके लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल है यूनिवर्सिटीज़ तक और कॉलेजेस तक ट्रैवल करना। तो बेसिकली ये चीज़ माइंड में रखते हुए HEC ने अपना ये डिसीजन जो है मॉडिफाई किया है और काफ़ी सारी और वजूहात भी हैं। तो डिसीजन को मॉडिफाई किया गया है, जैसे कि काफ़ी टाइम से कहा जा रहा है कि जो ये प्राइवेट एडमिशन्स हैं ये बंद हो जाएंगे, नहीं चलेंगे, और जो नई डिग्री अब उन्होंने एक नई डिग्री भी की है ना, जैसे आ, मतलब डिग्री का नाम चेंज कर दिया, बाकी सिलेबस करिकुलम सारा कुछ वही है। जैसे कि ba को उन्होंने कहा एसोसिएट डिग्री, और जब आप MA करना होगा तो आपने अगर ba BSc किया है तो आप BS के फिफ्थ सेमेस्टर में आके एडमिशन लेंगे फॉर MA, मतलब वो आपका मास्टर्स के इक्वल होगा और सारा कुछ। और ये कहा जा रहा था कि जो प्राइवेट डिग्रीज़ होती हैं ये स्टूडेंट्स इतना लर्न नहीं करते, इसलिए रेगुलर करें, मतलब बहुत सी ये काफ़ी एक मतलब डिटेल है। तो इसीलिए do you know about this mystery, ये मिस्ट्री ये क्या है, यही मैं आज आपको सॉल्व करने जा रही हूँ, आप लोगों को बता रही हूँ कि असल में ये क्या है, ये डिसीजन क्यों चेंज किया गया है, और जितनी भी ये वजूहात हैं ये सारी तो मैंने आपको बता दी हैं। अब थोड़ा सा बढ़ते हैं कि जो न्यूज़ है HEC की जानिब से कि वो क्यों अपने जो डिसीजंस हैं उनको चेंज करती जा रही हैं। Subscribe to my YouTube channel if you like my video and share it with your friends or fellows also. हसरत मत रखिएगा, अपने दूसरे भी फ्रेंड्स के साथ शेयर करें ताकि वो भी अवेयर हो सकें कि असल में मसला क्या है। वरना काफ़ी सारे स्टूडेंट्स कहते हैं ये क्या है, इसकी समझ नहीं आई। अभी मैंने अगर स्टेटस पे लगाया है व्हाट्सएप पे तो मुझे कितने स्टूडेंट्स ने कहा है कि मैम ये क्या है, ठीक है। तो इसलिए ना अगर किसी को कोई information मिल जाए या इस तरह से तो वो सदका जारिया होता है। दूसरों के साथ भी ज़रूर शेयर करें। अब मैं आप लोगों को स्क्रीन पे दिखाती हूँ।
आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। ये स्क्रीन पे आप देख सकते हैं, HEC का ऑफिशियल नोटिफिकेशन है फर्स्ट नवंबर का। स्टूडेंट्स ने मुझे सेंड किया, देन फिर उन्होंने वेरीफाई भी किया और फिर जब मैंने वेरीफाई किया तो मैंने सारा ये डिटेल में बताया। असल में ये है ये है कि वो बच्चे जो BA BSc कर चुके हैं तो वो 30 जून 2022 तक, मतलब एक साल HEC ने बढ़ा दिया है, मतलब आप अपना एडमिशन सेंड कर सकते हैं। ठीक है, आप जितने भी स्टूडेंट्स हैं, आप बच्चे अपना एडमिशन प्राइवेट सेंड कर सकेंगे। यानी कब तक ये एडमिशन्स जो हैं 30 जून 2022। और अभी भी इस बार भी जो एडमिशन्स ओपन किए थे यूनिवर्सिटीज़ ने तो वो काफ़ी देर तक ओपन रहे हैं। तो I don't think so, मैंने आप लोगों को लास्ट वीडियो में बताया था, मैं आप लोगों को हमेशा अथेंटिक न्यूज़ देती हूँ। स्टूडेंट्स कहते हैं हमने कॉल किया था तो उन्होंने कहा कि आप सप्लीमेंट्री के जो एडमिशन्स होंगे उनमें आप अप्लाई नहीं कर सकते, एनुअल वाले जो एनुअल के लिए मतलब फ्रेश स्टूडेंट्स हैं वो अप्लाई नहीं कर सकते। तो मैं आप लोगों को कभी फेक न्यूज़ नहीं देती, मैं आप लोगों को हमेशा अथेंटिक और एप्ट न्यूज़ देती हूँ जो बिल्कुल ठीक होती है, और उसको बाद में फिर मैं वेरीफाई भी करके बताती हूँ कि देखें बच्चे ये ऐसे है। ठीक है, तो अब न्यूज़ ये है कि स्क्रीन पे आप देख सकते हैं, ये वाज़ेह तौर पे ये यहाँ पर लिखा हुआ है, मैं आपको जूम भी कर रही हूँ, ये पीडीएफ पूरा भी मैं आपको प्रोवाइड कर दूँगी। इसमें ये कहा गया कि पहले भी कोविड की वजह से इन्होंने एक्सटेंड कर दिया था, ठीक है, मार्च 2021 तक, इकतीस मार्च 2021 तक, लेकिन अब जो है देखा जाए तो स्टूडेंट्स को दोबारा से टाइम दिया गया है ताकि वो अपनी डिग्री को कंप्लीट कर सकें। ये तो हो गई एक बात। और जो पीडीएफ मैंने शेयर किया हुआ है डिस्क्रिप्शन में, उसका पासवर्ड है HEC, ठीक है, स्मॉल अल्फ़ाबेट से, मैं कभी भी कैपिटल अल्फ़ाबेट्स नहीं यूज़ करती यूट्यूब के पासवर्ड के लिए, जो पीडीएफ का पासवर्ड होता है। पीडीएफ मैं आपको प्रोवाइड कर रही हूँ। HEC पहला पासवर्ड का वर्ड है, ठीक है, फर्स्ट वर्ड है HEC, स्मॉल अल्फ़ाबेट से। ओके, तो मैं आप लोगों को बता रही थी कि अब स्टूडेंट्स कह रहे हैं मैम ये नई डिग्री आ गई है, इसका क्या होगा, MA जो प्राइवेट कर, करेंगे या MA होगा या वो होगा, तो मतलब अब आप भी कंफ्यूज हो रहे होंगे क्या हम बीएस के फिफ्थ सेमेस्टर में एडमिशन लेंगे या फिर हम प्राइवेट एडमिशन अपना भेज सकेंगे। तो मैं आप लोगों को एक चीज़ क्लियर कर दूं कि ये आपकी अपनी मर्ज़ी है, ये आप पे डिपेंड करता है कि आया कि आप रेगुलर करना चाहते हैं बीए, ठीक है, एसोसिएट डिग्री करना चाहते हैं या फिर घर में बैठ के बीए करना चाहते हैं, आप दोनों कर सकते हैं। आया कि आप लोग, क्योंकि बीए तो 2023 तक अलाउ किया गया, ये भी मैंने आप लोगों को पहले बताया।
आया कि आप लोग जाना चाहते हैं यूनिवर्सिटी फिफ्थ सेमेस्टर में MA वाले यानी बीएस के फिफ्थ सेमेस्टर में दाखिला लेना चाहते हैं जो MA करना चाह रहे हैं, या फिर घर बैठ के मास्टर्स करना चाह रहे हैं, ठीक है। तो ये भी मतलब आप लोग दोनों कर सकते हैं, प्राइवेट भी कर सकते हैं, रेगुलर भी कर सकते हैं, ठीक है। तो ये ऐसे है, मैंने आप लोगों को हर एक चीज़ साफ वाज़ेह शफाफ तरीके से एक्सप्लेन कर दी है। तो ये नया डिसीजन था सब यूनिवर्सिटीज़ के लिए, HEC का ये एक आज का ये फर्स्ट नवंबर को ये मतलब किया गया है। तो लेटेस्ट नोटिफिकेशन है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो इसको लाइक, सब्सक्राइब और शेयर लाजमी करें। कमेंट लाजमी किया करें, उससे आप लोगों की इंगेजमेंट पता चलती है कि आप लोगों का क्या रुझान है। देन फिर आपके जो मतलब कोई प्रॉब्लम है तो उसको भी सॉल्व किया जाए, या किसी का कोई इशू है तो वो कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकता है, डिस्कस कर सकता है। वैसे जो मैंने बीच में स्टार्ट में एक पिक्चर लगाई होती है ना, और लास्ट में जो जहाँ पर मतलब पिक्चर एक ऐड की होती है, तो उसके ऊपर भी ना आप लोगों को मेरा नंबर शो हो रहा होगा, आप मुझे वहाँ पे भी कांटेक्ट कर सकते हैं डायरेक्टली। और कमेंट करें तो ज़्यादा बेहतर है, कमेंट में मैं ज़्यादा एक्टिव रहूँगी। एनीवे anyway, दोनों तरफ से रिस्पॉन्स तो आपको मिल ही जाएगा, वो ऐसा इशू नहीं है। तो लास्ट जो अल्फ़ाबेट, ये जो वर्ड है, ठीक है, पीडीएफ का जो आखिरी लफ्ज़ है वो है news, N E W S, small alphabets, H E C small alphabets में लिख के आगे N E W S small alphabets में लिखें। आप इस पीडीएफ को डाउनलोड करके अपने पास सेव कर लें, ठीक है। विद प्रूफ मैंने आप लोगों को हर एक चीज़, आप लोगों को इतना किसी ने एक्सप्लेन नहीं किया होगा कि ये असल में माजरा क्या है, तो ये सारा कुछ मैंने आपको खोल के एक्सप्लेन कर दिया है कि ये क्यों था। पहले तो वजूहात बताई हैं, बाद में डिसीजन बताया है, और उसके बाद आप लोगों को कंक्लूजन भी दे दिया है कि आप लोग दोनों में अप्लाई कर सकते हैं। क्योंकि अभी यूनिवर्सिटीज़ में उन्होंने बीएस के लिए डाल दिया है, फिफ्थ सेमेस्टर डाल दिया है, MA MA के लिए जो है आ, मतलब MA की जगह बीएस का फिफ्थ सेमेस्टर यूनिवर्सिटीज़ में रेगुलर वालों के लिए, प्राइवेट वालों के लिए भी है, प्राइवेट वालों के लिए आ, जो है MA, आप लोग अब MA कर सकते हैं। और जो बीए करना चाह रहे हैं, मतलब रेगुलर करना चाह रहे हैं, वो एसोसिएट डिग्री में जाएंगे, और जो प्राइवेट घर पे बैठ के करना चाह रहे हैं वो B A B S C, simply जिस तरह से पहले होता था वैसे ही होगा। और एक और क्वेश्चन था किसी का, मुझे मैसेज आया था कि आ, मतलब कैसे हम अप्लाई कर सकेंगे, प्राइवेट एडमिशन सब क्या होंगे। तो जैसे आप लोगों का जो तरीक़ाकार था, जिस तरह से आप भेजा करते थे अपने दाखिले, प्राइवेट जब ओपन होंगे मैं आपको नोटिफाई कर दूंगी अपने चैनल पे, आप उसी तरह से अपने दाखिले भेजेंगे, ठीक है। इससे क्लियर आप लोगों को और वाज़ेह तरह से नहीं बताया जा सकता। दुआओं में याद रखिएगा। Take care of yourself. अल्लाह हाफिज़।